Like a Hellcat.
Hello friends, मैं Vandana Tiwari आज के इस वीडियो में आप लोगों से present tense के चारों पार्ट्स के इंट्रोगेटिव बनाना सिखाऊंगी कि किस तरह से हम interrogative sentences फॉर्म करेंगे। तो रूल्स मैंने आपको लास्ट वीडियोस में बता ही दिया है कि कैसे आप सेंटेंस को फॉर्म करना है। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ आपको interrogative sentences बताऊंगी। तो शुरू करते हैं सबसे पहले प्रेजेंट इंडेफिनिट की। फर्स्ट पार्ट क्या होता है? इंडेफिनिट होता है। इसमें क्या है कि जैसा आप लोग जानते हैं कि हमारा जो क्वेश्चंस होता है वो दो तरह से बनते हैं। आई I mean mean, एक क्वेश्चंस होता है जिसमें क्वेश्चन वर्ड्स सेंटेंस के पहले आते हैं और दूसरा क्वेश्चन फॉर्म होता है जिसमें क्वेश्चन वर्ड्स सेंटेंस के बीच में आते हैं। तो जब भी क्वेश्चन वर्ड हमारा सेंटेंस के पहले आता है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में हम डू या डज का यूज़ करते हैं। और अगर हमारा क्वेश्चन वर्ड सेंटेंस के बीच में आया है तो वहाँ पर according to the question, I mean जिस तरह का क्वेश्चन वर्ड है उसके अकॉर्डिंगली हम उस क्वेश्चन वर्ड की इंग्लिश सबसे पहले लिखते हैं। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट tense में जब हम क्वेश्चन फॉर्म कर रहे हैं, जैसे कि क्या वह जाता है, क्या वह खाता है, क्या वे घर जाते हैं, क्या वे बुक पढ़ते हैं, तो ये क्वेश्चन आपने देखा कि इसमें जो हमारा था क्वेश्चन सेंटेंस सब में पहले क्या आया है, क्या व, क्या वर्ड आया है, यानी कि क्वेश्चन वर्ड पहले आया है। अब चारों सेंटेंस का ट्रांसलेशन इस तरह से होगा। Does he go, does he eat, do they go home, do they read a book. अब इसमें आपने देखा कि singular number of the subject के साथ हमने डज का यूज़ किया है, ही, she, name, it, और प्लूरल नंबर we, दे और आई के साथ भी हम डू का यूज़ करते हैं, जबकि आई हमारा प्लूरल नहीं होता है, ये फर्स्ट पर्सन होता है, इसके साथ भी हम प्लूरल नंबर का वर्ब यूज़ करते हैं। अब होम के पहले हम टू का यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि होम कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। टू का यूज हम हाउस के पहले करते हैं, ना कि होम के पहले। तो इस तरह से आपने ये देखा कि चारों सेंटेंस को हमने किस तरह से ट्रांसलेशन किया है। ये हमारे वे सेंटेंसेस थे जिसमें क्वेश्चन वर्ड पहले आता है। अब हम चलेंगे उस क्वेश्चंस की तरफ, सेंटेंसेस की तरफ जिसमें क्वेश्चन वर्ड सेंटेंस के बीच में आता है और उसको हम कैसे बनाते हैं। तो मेरा पहला सेंटेंस है, वह कब खाता है, वह क्या खाता है, वे कहाँ जाते हैं, किताब कौन पढ़ता है। इसमें आपने देखा कि जो क्वेश्चन वर्ड है हमारा सेंटेंस के बीच में आया है। अब इसका ट्रांसलेशन हम सेंटेंसेस वाइज करेंगे। अब ये इसको देखिए, when does he go, okay, what does he eat, where do they go, who reads a book. अब इस तरह से आपने देखा कि इसके चारों सेंटेंसेस को मैंने कैसे फॉर्म किया है। अब एक बार आप लोग प्रेजेंट इंडेफिनिट के स्ट्रक्चर को समझ लीजिए। Does or do plus subject plus verb, okay. अब डज वाले क्वेश्चन में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में यस ए ई एस नहीं लगाया जाता है। थर्ड, डू वाले सेंटेंस में भी हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में यस या ई एस नहीं लगाते हैं। तो इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट को फॉर्म किया है। अब हम चलेंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस tense की तरफ। इस आप, आपको मैंने पहले ही बताया था कि हमारे क्वेश्चन वर्ड्स जो सेंटेंसेज होते हैं, interrogative sentences होते हैं, कुछ सेंटेंसेज ऐसे होते हैं जिनमें क्वेश्चन वर्ड पहले आता है और कुछ सेंटेंसेज हमारे ऐसे होते हैं जो क्वेश्चन वर्ड हमारे बीच में आते हैं। तो इस तरह से देखिए कि अब एग्जाम्पल्स के थ्रू कैसे हम सेंटेंस फॉर्म करेंगे। फर्स्ट हमारा है, क्या रीना पढ़ रही है? सेकंड है, क्या टीना सो रही है? थर्ड है, क्या मनीष खेल रहा है? फोर्थ है, क्या तुम वीडियो देख रहे हो? अब इसको ट्रांसलेट करना देखिए। Is Reena reading, is Tina sleeping, is Manish playing, are you watching a video. तो according to the subject, singular number of subject के साथ ही she name it के साथ कंटिन्यूअस में हम इसका यूज़ करेंगे पहले, और आई we you they के साथ, you we दे के साथ आर का यूज़ करेंगे और आई के साथ हम I am का यूज करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट पोर्शन पर हम आते हैं जिसमें क्वेश्चन वर्ड हमारा बीच में आता है। कौन पढ़ रही है, टीना कहाँ जा रही है, मनीष क्या खेल रहा है, तुम क्या देख रहे हो। तो अब इसको देखिए कैसे हम फॉर्म करेंगे कि who is reading, कौन की इंग्लिश क्या होती है, हु होती है। नेक्स्ट है where is Tina going, What is Manish playing, what are you watching. अब इसमें देखिए कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर है, यानी कि रूल समझ लीजिए कि जिस सेंटेंस में क्वेश्चन वर्ड पहले आता है तो वहाँ पर question word plus helping verb plus subject plus object plus verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यूज़ करते हैं। अब एक तरह फिर से सुन लीजिए कि क्वेश्चन वर्ड जब पहले आता है तो अकॉर्डिंग टू द सब्जेक्ट इसका use he she name it करते हैं, पहले इज होगा। You we दे के साथ पहले आर का यूज़ करेंगे और आई के साथ पहले हम I am का यूज़ करेंगे। Now we come to the third part of the present tense, that is present perfect tense. इसमें हम इंट्रोगेटिव कैसे बनाएंगे इसको हम एग्जांपल्स के थ्रू सुन लेते हैं, सीख लेते हैं। क्या वह खेल चुका है, क्या वह लेक्चर दे चुका है, क्या माँ खाना बना चुकी है, क्या प्रधानाचार्य जा चुके हैं। अब इसको हम ट्रांसलेट कैसे करेंगे इसको देखिएगा, क्योंकि इसमें जो चारों सेंटेंस में क्वेश्चन वर्ड पहले आया है तो इसलिए हम हेल्पिंग वर्ब का यूज भी पहले ही करेंगे। Has she played, has she delivered a lecture, has mom cooked food, has principal gone. अब इसमें आपने देखा चारों सेंटेंसेज में क्वेश्चन वर्ड के लिए हेल्पिंग वर्ब का यूज हमने पहले किया है। अब ये देखिए कि जो क्वेश्चन वर्ड के लिए हम वो उसकी इंग्लिश वर्ड का यूज़ करते हैं उसको हम कैसे करते हैं। वह क्या कर चुका है, लेक्चर कौन दे चुका है, कौन, हम्म, माँ क्या बना चुकी है, कौन जा चुका है। अब इसमें भी आप देखेंगे हम सेंटेंस को किस तरह से ट्रांसलेट करेंगे। What has he done, who has given a lecture, what has mom cooked, who has gone. अब इसमें देखेंगे कि स्ट्रक्चर इसका पहले समझ लीजिए कि जिसमें क्वेश्चन वर्ड पहले अगर आता है जिस सेंटेंस में, तब हम वहाँ पर क्या करते हैं, इसका कैसे फॉर्म करते हैं। सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब रखेंगे, has plus subject plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, इस तरह से हो गया। लेकिन अगर क्वेश्चन वर्ड की हम इंग्लिश लिख रहे हैं तो सबसे पहले उस क्वेश्चन वर्ड की English, for example what, where, when, इस तरह से, तो इसका स्ट्रक्चर समझ लीजिए। सबसे पहले question word plus helping verb plus subject plus हमारा जो एक्शन वर्ड होता है यानी वर्ब फॉर्म्स होती है उसका थर्ड फॉर्म हम यूज़ करते हैं।
To the last part of the present tense and that is present perfect continuous tense. इसमें भी आप पहले सेंटेंसेस के थ्रू समझेंगे। क्या वह दो घंटे से पढ़ रहा है? क्या तुम चार घंटे से सो रही हो? क्या वे दो बजे से पढ़ रहे हैं? क्या वह चार बजे से नाच रही है? अब इसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे, इसको आप देखिएगा। Has he been studying for two hours? Have you been sleeping for four hours? Have they been studying since two o'clock? Has she been dancing since four o'clock? अब हम सेंटेंस के यानी इंट्रोगेटिव tense के दूसरे फॉर्म पर आते हैं, जिस पर हम हेल्पिंग वर्ब का पहले यूज़ ना करके क्वेश्चन वर्ड की जो पर्टिकुलर इंग्लिश वर्ड होता है उसका हम यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे व्हाट, वेयर, when, how, इस तरह से। अब है वह दो घंटे से क्या पढ़ रहा है, तुम चार घंटे से क्यों सो रहे हो, तुम चार बजे से क्या पढ़ रहे हो, और वह दो घंटे से क्यों रो रही है। इसका ट्रांसलेशन हम देखिए किस तरह से करेंगे। What has he been reading for two hours? Why have you been sleeping for four hours? What have you been studying since two o'clock? Why have has she been weeping for two hours? तो इस तरह से देखिए कि हम, हमने सेंटेंसेस को कैसे फॉर्म किया। अब आप आ जाइए स्ट्रक्चर पर। जब क्वेश्चन वर्ड पहले हो तो वहाँ पर उस सेंटेंस के लिए हम has or have plus subject plus been plus object plus verb की फर्स्ट फॉर्म में I N G plus since or for. Since का यूज हम पॉइंट ऑफ टाइम के लिए करते हैं, यानी निश्चित समय के लिए करते हैं, और फॉर का यूज हम पीरियड ऑफ टाइम के लिए करते हैं। पास्ट इंडेफिनिट tense के बारे में डिस्कस करूंगी और आज का जो मेन टॉपिक है कि पास्ट इंडेफिनिट tense में interrogative sentences कैसे फॉर्म करते हैं उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगी। तो सबसे पहले मैं आपको स्ट्रक्चर बता दूं कि किस तरह से हमें इसको फॉलो करके सेंटेंस को फॉर्म करना है। तो फर्स्ट आप समझ लीजिए, क्वेश्चन वर्ड से शुरू होने वाले जो सेंटेंस होते हैं उसका जो स्ट्रक्चर इस तरह से होगा, did plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म। ओके, जैसे क्वेश्चन वर्ड है, क्या तुम गए थे, क्या तुमने किया था, इस तरह के जब क्वेश्चन वर्ड शुरू में आते हैं तो इसका स्ट्रक्चर ये होगा जो मैंने अभी आपको बताया है। तो आप सेंटेंसेस के थ्रू पहले समझने की कोशिश करिए कि किस तरह से हम सेंटेंस को फ्रेम करेंगे। तो मेरा फर्स्ट सेंटेंस है, क्या वह गया था, Did he go. Okay, क्या तुम खाए थे? Did you eat. Third, क्या वह काम पूरा की थी? Did she complete the work. Fourth, क्या वे बाजार गए थे? Did they go to market. मैंने आपको बताया था स्ट्रक्चर में कि इसमें आपके पास्ट इंडेफिनिट में आपका चाहे singular number of the subject, I mean he she name it हो, या plural number of the subject you we they हो या आई हो, उन सब के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म ही यूज होता है जब भी हम पास्ट इंडेफिनिट में इंट्रोगेटिव सेंटेंस फ्रेम करते हैं और उनके पहले हम डिड का यूज करते हैं। अब देखिए सेकेंड, डब्ल्यू एच से शुरू होने वाले वाक्य। पहले मैं बताया मैंने कि क्वेश्चन वर्ड से, यानी जब क्या वर्ड पहले आता है तब हम कैसे डिड का यूज़ करते हैं, और इसमें क्या है कि डब्ल्यू एच से शुरू होने वाले जो वाक्य होते हैं यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंसेज होते हैं, उसका स्ट्रक्चर इस तरह से होगा। W H question word plus helping verb, मतलब ब्रैकेट में आप समझ लीजिए जैसे डिड है, प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, इस तरह से ये हमारा बनेगा। तो इसको हम सेंटेंसेस के थ्रू समझ लेते हैं। वह कहाँ गया था, इसमें आप देखिए क्वेश्चन वर्ड आपका है कहाँ, ओके, तो कहाँ की इंग्लिश हम पहले लिखेंगे where did he go. Okay, तुम क्या खाए थे, सेकंड सेंटेंस है ये मेरा what did you eat. Third है कौन पूरा काम किया था, यानी किसने काम पूरा किया था, तो who did complete the work. इस तरह से आपने देखा कि जब भी हमारा डब्ल्यू एच वाला क्वेश्चन होता है उससे बनने वाले जो हमारे इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं, तो first of all we use W H word, question word, then helping verb I mean did, उसके बाद सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट के बाद आपको वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होगा, then हम ऑब्जेक्ट रखते हैं। Now we come to the past continuous tense. Past continuous tense यानी बीते हुए समय में जो हमारा काम हो रहा था। अब इसको हम क्वेश्चन वर्ड से शुरू होने वाले जो सेंटेंस होते हैं उनको हम कैसे, उनका स्ट्रक्चर क्या होता है इसको आप समझ लेंगे तो आपको सेंटेंस फॉर्म करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो first of all we use was और वर प्लस सब्जेक्ट प्लस वर्ब का first form plus I N G plus object. इस तरह से आपने ये देखा। अब हम ये भी देखेंगे कि वॉज का यूज़ कहाँ करते हैं और वर का यूज़ कहाँ करते हैं। तो ही she name it, सिंगुलर नंबर सब्जेक्ट के साथ हम वॉज का यूज़ करते हैं, आई के साथ भी हम वॉज का यूज़ करते हैं एंड you we दे के साथ हम वर का यूज़ करते हैं। तो let's try to understand with sentences कि किस तरह से हम सेंटेंस को फ्रेम करते हैं। क्या वह जा रहा था? Was he going. क्या तुम क्रिकेट खेल रहे थे? Were you playing cricket. क्या सिद्ध पढ़ रहा था? Was Siddh studying. क्या तारा घर साफ कर रही थी? Was Tara cleaning the house. इस तरह से आपने देखा कि हम किस तरह से सेंटेंस को फॉर्म करेंगे पास्ट कंटिन्यूअस tense में। Okay, now we come to the W H से शुरू होने वाले सेंटेंस के, कि जो जब भी हमारा सेंटेंस उसमें डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड होंगे तो उसका स्ट्रक्चर हम कैसे बनाएंगे या उसका क्या रूल है। इस तरह से आप देखिए, W H question word plus helping verb, I mean was or were according to the subject plus, आपका जो सब्जेक्ट आता है प्लस वर्ब की first form plus I N G plus object. Okay, let's try to understand through the sentences how should we form the sentence. वह कहाँ जा रहा था? Where was he going. तुम क्या खेल रहे थे? What were you playing. सिद्ध क्या पढ़ रहा था? What was Siddh studying. तारा क्या साफ कर रही थी? What was Tara cleaning. इस तरह से आपने देखा कि जब भी हम present I mean sorry past continuous में सेंटेंस फॉर्म करते हैं और डब्ल्यू एच वाले क्वेश्चन होते हैं तो उसके पहले हमें जो भी हमारा हिंदी में क्वेश्चन वर्ड है उसका जो इंग्लिश होती है उसको लिखते हैं, देन हेल्पिंग वर्ब वॉज या वर का यूज़ करते हैं, देन सब्जेक्ट का यूज़ करते हैं, देन वर्ब की first form, then I N G and at the last we use object. Okay, now we come to the past perfect tense. Past perfect, perfect means जो हमारा काम पूरा हो चुका है और इसमें हम पास्ट परफेक्ट की बात कर रहे हैं, तो मीन्स बीते हुए समय में या past tense में, पास्ट टाइम में जो हमारा काम पूरा हो चुका था उसको हम कैसे सेंटेंस में फ्रेम करेंगे, उसका रूल क्या है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, इसको हमें समझना होगा। तो first of all question word से शुरू होने वाले सेंटेंसेज। अब इसमें क्या है कि हम जब भी हमारा क्वेश्चन वर्ड पहले आता है सेंटेंस के तो वहाँ पर हम हेल्पिंग वर्ब का यूज़ पहले करते हैं। तो प्रेजेंट परफेक्ट tense में था हैज़ और हैव था, लेकिन पास्ट परफेक्ट tense में आपका हैड ही रहेगा। वो कोई भी नंबर ऑफ द सब्जेक्ट हो, आई मीन चाहे singular number of the subject हो या plural number of the subject हो, he, she, name, it, I, we, you, they, इन सब के साथ हम हैड का ही यूज़ करेंगे। तो let's try to understand the structure of this. Okay, had plus subject plus verb की third form plus object. Okay, let's try to understand about this tense through the sentences. क्या वंदना पढ़ा चुकी थी? हैड वंदना टॉट। क्या विमला पूजा कर चुकी थी? हैड विमला वर्शिप्ड। क्या ज्ञानशा होमवर्क कर चुका था? Had Gyansha completed the homework. क्या मैं मूवी देख चुकी थी? Had I watched the movie. अब आपने ये समझ लिया। अब हम आते हैं, now we come to the W H question word से बनने वाले जो सेंटेंसेज होते हैं उनका स्ट्रक्चर हम समझ लेते हैं। तो W H question word plus had plus subject plus verb की third form plus object. Okay, अब इसी को आप देखिए, वंदना क्या पढ़ा चुकी थी? What had Vandana taught. Vimla क्या कर चुकी थी? What had Vimla done. Okay, कौन होमवर्क पूरा कर चुका था? Who had done the homework or completed the homework. Okay, मैं क्या देख चुकी थी? What had I watched. इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से हम सेंटेंसेस को फ्रेम करते हैं। अब हम पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस के पास आते हैं। इसका भी स्ट्रक्चर हम समझ लें। परफेक्ट मैंने आपको पहले ही बताया ऑलरेडी, जो पूरा हो चुका है, कंटिन्यूअस जो चल रहा है, और इसमें टाइम मेंशन होता है। ओके, अब इसमें देखिए क्वेश्चन वर्ड से शुरू होने वाले जो हमारे सेंटेंसेज होते हैं उसको हम कैसे फ्रेम करेंगे, उसका स्ट्रक्चर आप समझ लीजिए। Had plus subject plus been plus verb की first form plus I N G plus object plus since or for plus object. इस तरह से आपने देखा। अब यहाँ पर सेंटेंसेस के थ्रू आप समझ लीजिए। क्या रोहन दो घंटे से खेल रहा था? Had Rohan been playing for two hours. क्या रेहान तीन घंटे से नोट्स बना रहा था? Had Rehan been making the notes for three hours. क्या रहमान चार वर्ष से उस घर में रह रहा था? Had Rahman been living for four years in that house. Okay, Now we come to the last sentence. क्या रेखा 1990 से यानी 1990 से अमेरिका में रह रही थी? Had Rekha been living in America since 1990? Okay, अब इसमें मैं कुछ और आपको रिमाइंड करा दूं कि जब भी पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही है, यानी कि निश्चित समय की बात हो रही है, तब हम वहाँ पर सिंस का यूज़ करेंगे। For example two o'clock, three o'clock, since morning, since night, या सिंस 1990, 1920, 2020 एटसेट्रा। मतलब इस तरह का जब टाइम निश्चित समय मेंशन किया हुआ हो तो उसको हम पॉइंट ऑफ टाइम कहते हैं और वहाँ के लिए हम सिंस का यूज करते हैं। अब इसी में आप समझिए period of time. Period of time it shows duration, कि मतलब किसी काम को होने में कितना समय लग रहा है उसको हम पीरियड ऑफ टाइम कहते हैं और इस कंडीशन में हम फॉर का यूज करते हैं। अब हम आते हैं डब्ल्यू एच से शुरू होने वाले सेंटेंसेस या बनने वाले सेंटेंस। ओके, इसमें क्या है स्ट्रक्चर आप समझ लीजिए। डब्ल्यू एच से बनने वाले question word plus had plus subject plus been plus verb की first form plus I N G plus since or for plus object. इस तरह से आपने देखा कि हम कैसे स्ट्रक्चर को समझते हैं। Okay, let's try to understand how to frame the sentences through the sentences. तुम तीन घंटे से क्या कर रहे थे? What had you been doing for three hours? Okay, next, वे दो घंटे से ताली क्यों बजा रहे थे? Why had they been clapping for two hours? Next, चपरासी पाँच मिनट से क्यों घंटी बजा रहा था? Why had peon been ringing the bell for five minutes? मैं बच्चों को दो बजे से क्या पढ़ा रही थी? What had I been teaching the students since two o'clock? अब इस तरह से आपने देखा कि हम किस तरह से सेंटेंसेस को फ्रेम करते हैं।
आज आप लोगों से future tense के बारे में डिस्कस करूंगी और ये बताऊंगी कि किस तरह से आपको interrogative sentences फॉर्म करने होंगे। तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, मैं आपको रूल्स और सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर्स भी बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्यूचर इंडेफिनिट tense, इसमें हम इंट्रोगेटिव्स कैसे फॉर्म करते हैं, इसके स्ट्रक्चर्स को पहले समझते हैं। क्वेश्चन वर्ड, इनसे शुरू होने वाले सेंटेंसेस के लिए Will or shall plus subject plus verb plus object इनका यूज़ करते हैं। तो इस तरह से इन स्ट्रक्चर्स के थ्रू ही हम सेंटेंसेस को फॉर्म कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं, future tense में विल और शैल का यूज़ होता है। तो अब हम सेंटेंस को देखते हैं कि किस तरह से आपको फ्रेम करना होगा। नंबर वन सेंटेंस, क्या रंजना घर जाएगी? Will Ranjana go home. इसमें एक बात और मैं बता देना चाहती हूँ कि होम के बिफोर टू का यूज़ नहीं होता है। ओके, हाउस के बिफोर टू का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर जब हम होम लिख रहे हैं या बोल रहे हैं तो उसके बिफोर हमें टू का यूज़ नहीं करना होता है। नेक्स्ट हमारा है, क्या वह पिक्चर देखेगा? Will he watch movie. Okay, third है, क्या हम पिकनिक पर जाएंगे? Will we go on picnic. Fourth है, क्या तुम पुस्तक पढ़ोगे? Will you read a book. अब हमारा दूसरा है, डब्ल्यू एच क्वेश्चन वर्ड से बनने वाले जो सेंटेंसेज होते हैं उसका स्ट्रक्चर अब आप देख लीजिए। W H question word plus will plus subject plus verb plus object. और एक चीज़ और बता दूं मैं कि फ्यूचर इंडेफिनिट tense में हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही यूज़ करते हैं। अब आप सेंटेंसेस देखिए, वह कल कहाँ जाएगा? Where will he go tomorrow. तुम कब पढ़ोगे? When will you study. Third, Sona कब खरीदारी करेगी? When will Sona do the shopping. Okay, अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ, फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस tense. जैसा कि आप लोग जानते हैं कॉन्टिन्यूअस में जो एक्शन हमारा हो रहा है, चल रहा है, और इसके स्ट्रक्चर्स को आप पहले समझ लीजिए। क्वेश्चन वर्ड से शुरू होने वाले सेंटेंसेस के लिए हम किस तरह से स्ट्रक्चर्स को समझते हैं उसको आप देखिए। Will or shall plus subject plus be plus verb की first form plus I N G plus object. इतना आप लोगों ने देख लिया। अब इसके सेंटेंसेस को आप ध्यान से देखिए। क्या वह पतंग उड़ा रहा होगा? Will he be flying a kite. Next, क्या वह कक्षा में नृत्य कर रही होगी? Will she be dancing in the class. Third is, क्या तुम लिख रहे होगे? Will you be writing. Fourth is, क्या मैं सिनेमा जा रही होंगी? Will I be going to cinema. इस तरह से आपने देखा कोई कंटिन्यूअस के जो क्वेश्चन वर्ड से शुरू होने वाले सेंटेंसेज हैं। Now we come to the next rules. W H question word से शुरू होने वाले सेंटेंसेज, इनका स्ट्रक्चर कैसे होता है?
W H question word plus will or shall plus subject plus be plus verb की first form plus I N G plus object. इस तरह से आपने देखा। और आपको ये बता दूं कि कॉन्टिन्यूअस में आप जैसा कि जानते हैं और नहीं भी जानते होंगे तब भी मैं बता दे रही हूँ कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G का यूज़ करते हैं और जिसको हम प्रेजेंट पार्टिसिपल भी बोलते हैं। रूल्स देखिए सेंटेंसेस के थ्रू। क्या वह पतंग उड़ा रहा होगा? वह क्या उड़ा रहा होगा? What will he be flying. Sentence क्या था? वह क्या उड़ा रहा होगा? What will he be flying. वह कहाँ नाच रही होगी? Where will she be dancing. वह क्या लिख रहा होगा? What will he be writing. मैं कहाँ जा रही होंगी? Where will I be going. तो इस तरह से आपने कॉन्टिन्यूस के स्ट्रक्चर्स को, उसके सेंटेंसेस को आपने देखा। Now we come to the third kinds of future tense like future perfect tense. अब इसके स्ट्रक्चर्स को भी हम समझ लेते हैं, कैसे इंट्रोगेटिव्स को फॉर्म करते हैं। क्वेश्चन वर्ड से शुरू होने वाले सेंटेंस, इसका स्ट्रक्चर है will or shall plus subject plus have plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब परफेक्ट में आपका चाहे प्रेजेंट हो या पास्ट हो या फ्यूचर हो, परफेक्ट tense की जब भी बात हम करते हैं तो उसमें हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का ही यूज करते हैं। फर्स्ट is, क्या वह भाग गया होगा? Will he have run away. Next is, क्या तुम मुझसे मिल चुके होगे? Will you have visited him or her. Third is, क्या पापा ऑफिस जा चुके होंगे? Will papa have gone to office. क्या सरला कपड़े धो चुकी होगी? Will Sarla have washed the clothes. Okay, now we come to the next rule of the present sorry future perfect tense. W H शुरू से शुरू होने वाले सेंटेंसेस के साथ W H question word plus will or shall plus subject plus have plus verb की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब इसके सेंटेंसेस को आप समझ लीजिए। ओके, कौन भाग गया होगा? Who will have run away. उससे कौन मिल चुका होगा? Who will have visited him or her. पापा कहाँ जा चुके होंगे? Where will papa have gone. कौन कपड़े धो चुका होगा? Who will have washed the clothes. Okay, now we come to the next, I mean last kind of future tense, future perfect continuous tense. अब इसके इंट्रोगेटिव्स को कैसे फॉर्म करते हैं उसको भी आप समझ लीजिए। इसका स्ट्रक्चर इस तरह से होगा। क्वेश्चन वर्ड से शुरू होने वाले सेंटेंसेज
Will plus subject plus have been plus verb plus I N G plus since or for plus object. Okay, क्या वह दो घंटे से पढ़ रही होगी? Will she have been studying for two hours. क्या तुम चार घंटे से घर की सफाई कर रहे होगे? Will you have been cleaning the house for four hours. क्या वे दो घंटे से झाड़ू लगा रहे होंगे? Will they have been sweeping for two hours. क्या हम चार बजे से टहल रहे होंगे? Will we have been walking since four o'clock. अब मैं आपको कुछ और भी बता देना चाहती हूँ। जब भी हमारा पॉइंट ऑफ टाइम के बात हम कर रहे हैं तो वहाँ पर हम सिंस का यूज़ कर रहे हैं। पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब निश्चित समय के लिए। और जब हम पीरियड ऑफ टाइम की बात कर रहे हैं, आई I mean mean कि किसी भी काम को करने में जो टाइम लगा है, जब हम ड्यूरेशन की बात करते हैं तो ड्यूरेशन के टाइम पर हम फॉर का यूज़ करते हैं। Now we come to the next rule. W H question word से शुरू होने वाले या बनने वाले sentences. W H question word plus will plus subject plus have been plus verb की first form plus I N G plus since or for plus object. अब इसका सेंटेंसेस के थ्रू समझिए। वह दो घंटे से क्या कर रही होगी? What will she have been studying for two hours, means क्या पढ़ रही होगी। नेक्स्ट इज, तुम चार घंटे से क्या कर रहे होगे? What will have been doing for four hours. Third is, दो घंटे से झाड़ू कौन लगा रहा होगा? Who will have been sweeping for two hours. Third last, हम चार बजे से क्या कर रहे होंगे? What will have been doing since four o'clock. तो इसी के साथ आज का वीडियो मेरा ख़त्म होता है। और यहाँ पर tense के जितने भी आपके प्रेजेंट था, पास्ट था, फ्यूचर था, इसका लेक्चर आज ये कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को फिर से बताऊंगी कि सेंटेंसेस को कैसे फॉर्म करते हैं। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।